Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज around the world in eighty days को हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये एक प्ले है एडवेंचर के ऊपर में। हम लोग इस प्ले को पढ़ने वाले हैं। इसमें कुछ, कुछ कैरेक्टर्स दिए गए हैं। Let us read this play on Mister Phileas Fogg who goes on a trip around the world. Mister Phileas Fogg के ऊपर एक प्ले है ये, ठीक है। और इस कहानी में हम लोग देखेंगे कि मिस्टर फिलिस फॉग जो है वो पूरे वर्ल्ड का जो है वो ट्रिप करने को निकलते हैं, ठीक है, वो भी एटी डेज़ में। तो यही उनके पास एक चैलेंज रहता है और उस चैलेंज को वो पूरा करते हैं या नहीं करते हैं वो तो हम लोग एंड में पता चलेगा। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि वो पूरा स्टोरी आपके इस ये जो बुक है इसमें नहीं दिया हुआ है, इसमें इनकम्प्लीट ही दिया। वो जर्नी स्टार्ट किए हैं, कंप्लीट किए हैं या नहीं ये आपके बुक में, बुक में जो Enrichment Reader है इसमें नहीं दिया गया है, लेकिन एक्चुअल जो स्टोरी है इसका उसमें वो कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो मीट द कैरेक्टर्स, तो फिलिस फॉग हैं, Samuel Fallentin, Gauthier Ralph, Andrew Stuart, Thomas Flanagan, Jean Passepartout, ठीक है, जॉन सु-, सुलिवन। कुछ लोगों का नाम बार-बार आता है। फिलिस फॉग का तो आएगा ही, मेन कैरेक्टर है, और पासपर्टू का, ठीक है, वो उनके, इनके सेवक हैं पासपर्टू, ठीक है। तो इन दोनों का नाम एंड तक आएगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि Phileas Fogg, a member of prestigious London's Reform Club, is playing a game with his usual partners. अपने सारे कॉमन यूजुअल पार्टनर्स के साथ फिलिस फॉग जो है वो प्रेस्टीजियस लंदन्स रिफॉर्म क्लब के अंदर में वो लोग गेम खेल रहे हैं और सारे लोग जो है इस क्लब का मेंबर है। एंड्रू स्टुअर्ट एन इंजीनियर है, John Sullivan and Samuel Fallentin bankers है, बैंक में काम करते हैं। थॉमस फ्लैनागन एक क्लोज फ्रेंड है उनका, किनका, फिलिस फॉग का। And Gauthier Ralph one of the directors of Bank of England. और गॉथियर राल्फ जो है वो डायरेक्टर्स ऑफ, मतलब बैंक ऑफ इंग्लैंड का वन ऑफ द डायरेक्टर्स है। They begin discussing the robbery that had taken place three days before at the Bank of England. तो वहाँ पे वो लोग जब मिले तो गेम खेलने के दौरान वो लोग आपस में क्या डिस्कस कर रहे हैं कि कुछ दिन पहले, ऐसा तीन दिन पहले बैंक ऑफ इंग्लैंड में एक रॉबरी हुआ है, डकैती हुआ है, उसके बारे में वो लोग डिस्कस करना शुरू कर दिए। इस चैप्टर का पहला या दूसरा क्वेश्चन में ये पूछा भी गया कि वो लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं क्लब के मेंबर, तो यही डिस्कस कर रहे हैं कि तीन दिन पहले रॉबरी हुआ है। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। मुझसे मुझे मोटिवेशन मिलता है, तभी तो मैं ऐसे चैप्टर्स का वीडियो आपको बना के देता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर से। थॉमस यहाँ पे कहता है, well Ralph, what about the robbery?
राल्फ बताओ रॉबरी के बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? राल्फ कहते हैं, ओ the bank will lose money, bank का तो पैसा सारा गया समझ लो। As the game proceed proceeded the conversation ceased, जैसे ही गेम आगे बढ़ा ये जो कन्वर्सेशन है वो रुक गया, सीज हो गया, रुक गया। It revived again in some time, और ये डिस्कशन फिर से शुरू हुआ कुछ देर बाद। स्टुअर्ट कहता है, I maintain that the chances are in favour of the thief who must be a shrewd fellow. Shrewd मतलब चालाक, चतुर। स्टुअर्ट कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि वो जो चोर है उसके फेवर में ही सब कुछ जाएगा सिचुएशन, क्योंकि वो एक चालाक बंदा है। राल्फ कहता है, well but where can he fly, fly to, no country is safe for him. Ralph कहता है कि वो आखिर जाएगा कहाँ भाग करके, कोई भी कंट्री उसके लिए सेफ नहीं है। स्टुअर्ट कहता है, ओ I don't know that, अरे मुझे नहीं पता ये बात। The world is big enough, ये दुनिया बहुत बड़ी है। फिलिस यहाँ पे आता है और बोलता है कि it was once, मतलब ये दुनिया जो स्टुअर्ट ने कह दिया ये दुनिया बहुत बड़ा है, वो कहीं भी छुप सकता है, जा सकता है, बच सकता है वो चोर। तो फिलिस कहता है कि नहीं नहीं ये तो था, मतलब ये दुनिया एक समय में बड़ा था। यहाँ पे समझो, ये दुनिया एक समय में बड़ा था, फिलिस ऐसा कह रहा है, अब नहीं है। इसका मतलब क्या है, अब बड़ा नहीं है। It was once, एक समय में ये दुनिया बड़ा था। तो स्टुअर्ट चकित होकर के बोलता है, what do you mean by once, अरे तुम्हारा कहने का मतलब क्या है once? Has it grown smaller, क्या ये दुनिया छोटा हो गया है? राल्फ कहता है इंटरफेयर करता हुआ, certainly I agree with mister Fogg. Phileas Fogg जो है वो सही कह रहे हैं, the world has grown smaller, ये जो दुनिया है ये छोटा हो चुका है। Since a man can now go around ten times more quickly than a hundred years ago. सौ साल पुराने जितने तेज़ी से लोग ट्रैवल कर पाते थे, अभी के टाइम पे लोग जो है वो दस गुना तेज़ी से लोग ट्रैवल करने स-, कर पा रहे हैं। तो ये दुनिया को तो छोटा ही समझ में आ गया ना, अब ये दुनिया तो छोटा ही हो गया, तुरंत सब कंप्लीट कर ले रहा घूम करके। तो यहाँ पे फिलिस, यहाँ पे फिलिस फॉग जो है उसने कहा कि ये दुनिया छोटा है। इस पे भी एक क्वेश्चन पूछा गया है, ये दुनिया छोटा है, फिलिस फॉग ने कहा। और फिलिस फॉग का सपोर्ट किया राल्फ ने कि हाँ ये दुनिया, आज का जो दुनिया है इसमें लोग जो है दस गुना तेज़ी से सफ़र कर रहा है, जर्नी कर रहा है पुराने समय से, सौ साल पहले जो था उससे। स्टुअर्ट अभी बोलता है, Ralph you have a strange way of proving that the world has grown smaller. Ralph देखो तुम बहुत ही उटपटांग तरीके से ये प्रूव कर रहे हो कि ये दुनिया बहुत छोटा हो गया है, ठीक है। Just because you can go around it in three months, बस इसलिए कि तुम तीन महीने में ये दुनिया घूम लोगे तो ये दुनिया छोटा हो गया क्या? स्टुअर्ट उसको बोल रहा है कि तुम कुछ भी बोल करके मतलब इस दुनिया को छोटा प्रूफ कर दोगे, वाह रे वाह। तो फिलिस फॉग बोलता है इन एटी डेज, मैं सिर्फ एटी डेज में पूरा कर सकता हूँ जर्नी, फिलिस फॉग खुद ही बोल रहा है। फिर जॉन कहता है दैट इज ट्रू जेंटलमैन, सही कह रहे हो gentleman, here is the estimate made by Daily Telegraph. और ये देखो, ये जो एस्टिमेट दिया गया है नीचे, ये एस्टिमेट डेली टेलीग्राफ जो है न्यूज़ पेपर वो दिया है। क्या एस्टिमेट दिया है भाई, एटी डेज में कैसे पूरा दुनिया को घूम लोगे वो एस्टिमेट दिया है। सबसे पहले from London to Suez via Mount Cenis and Brindisi by rail and steam boats, ये जो ट्रैवल करेगा वो सात दिन लगेगा। From Suez to Bombay, Suez से बॉम्बे आने के लिए बाई स्टीमर से तेरह दिन लगेगा। From Bombay to Calcutta by rail, train से जाना होगा बॉम्बे से कैलकाटा, तीन दिन लगेगा। ये जर्नी तो हम लोगों ने बहुत बार किया ही होगा, Bombay to Calcutta and Calcutta to Bombay, ठीक है। आज जो मुंबई कहा जाता है उसी का नाम पुराना नाम बॉम्बे है, और आज जो कोलकाता कहा जाता है उसी का पुराना नाम कैलकाटा है। तो तीन दिन का जर्नी है, हम लोगों को भी पता है। From Calcutta to Hong Kong by steamer, समुद्री रास्ते से अगर हम लोग जाएंगे तो तेरह दिन लगेगा। From Hong Kong to Yokohama Japan by steamer कितना दिन, छः दिन लगेगा। From Yokohama to San Francisco by steamer मतलब समुद्री रास्ते से बाईस दिन लगेगा। From San Francisco to New York by rail सात दिन लगेगा। From New York to London by steamer and rail नौ दिन लगेगा। तो ये एस्टिमेट किया हुआ है, टोटल अस्सी दिन लगा, ठीक है। अस्सी दिन में पूरा दुनिया वो मतलब एक राउंड चक्कर मार लिया, ठीक है। अगर ये ऐसा ग्लोब है, दुनिया है, तो ऐसा करके घूम करके एक चक्कर मार दिया अस्सी दिन में, ऐसा एस्टिमेटेड है। फिर स्टुअर्ट कहता है but that does not consider bad weather, contrary wind, shipwrecks, rail का accidents, railway accidents and so on. Stuart बोलता है कि ठीक है अस्सी दिन में तो एस्टिमेट दिया है, लेकिन उसमें ज़रूर वो जो बैड वेदर के लिए जो डिले होगा, वो जो उल्टा हवा बहेगा तो उसके वजह से शिप डिले होगा, शिप जहाज़ टूट जाएगा, रेलवे का एक्सीडेंट हो जाएगा, तो वो सब थोड़ी एट्टी डेज में काउंट किया जाएगा। स्टुअर्ट ऐसा बोल रहा है। तो फिलिस क्या बोलता है, नहीं, ऑल इंक्लूडेड, अस्सी दिन में ही हम कर लेंगे, चाहे एक्सीडेंट हो, चाहे शिप रेक हो, चाहे कॉन्ट्रेरी विंड, उल्टा हवा बहे, कुछ भी हो, सब इंक्लूडेड है अस्सी दिन में, ठीक है। अस्सी दिन में ही हम सब पूरा करेंगे, चाहे एक्सीडेंट हो चाहे कुछ भी हो, कितना टाइम लग जाए। तो स्टुअर्ट बोलता है हेवन प्रिजर्व मी, हे भगवान मुझे बचाओ। I would I would wager four thousand pounds that such a journey made under these conditions is impossible. तो इस तरह मतलब स्टुअर्ट बोल रहा है कि भगवान मुझे बचाओ, इस तरह का जर्नी इस कंडीशन में अगर पूरा कर लेगा कोई तो मैं जो है मैं दाव पे लगाता हूँ, वैगर मतलब दाव लगाना, मैं दाव पे लगाता हूँ चार हज़ार पाउंड रुपया। अगर जर्नी अगर पूरा कर लेगा अस्सी दिन में तो मैं दाव पे लगा दिया चार हज़ार, फोर थाउजेंड पाउंड्स, ठीक है, जो कि इम्पॉसिबल लग रहा है ये जर्नी। तो फिलियस बोलता है क्वाइट पॉसिबल, ये पॉसिबल है। स्टुअर्ट बोलता है वेल मेक इट देन, ठीक है पूरा करो जर्नी। फिलियस बोलता है, Phileas Fogg, I should like nothing better, मुझे इससे अच्छा और कुछ पसंद नहीं। Only I warn you that I shall do it at your expense, मैं तुम्हें वार्न करता हूँ स्टुअर्ट कि मैं कंप्लीट कर लूँगा और तुम्हारे खर्चे पे करूँगा, ठीक है। स्टुअर्ट बोलता है I will wager the four thousand on it, चलो मैं अपना चार हज़ार पाउंड जो है मैं दाव पे लगाता हूँ। फिलियस फॉग बोलता है ऑल राइट, ठीक है, I have a deposit of twenty thousand pound pounds which I will willingly risk upon it. अब फिलियस फॉग भी ताव में आकर के बोल दिया कि मेरे पास एक डिपॉजिट है बीस हज़ार पाउंड का, जो मैं अपने मर्जी से रिस्क पे लगा देता हूँ, अगर मैं हार गया तो वो पैसा तुम लोगों का, ठीक है। फिलियस फॉग भी ताव ताव में बोल दिया गर्मी में। फिर जॉन बोलता है twenty thousand pounds which you would lose by a single accidental delay. John बोलता है कि अरे बीस हज़ार पाउंड जो है तुम खो दोगे, अगर थोड़ा भी एक्सीडेंटल डिले अगर हो गया ना बीच में रास्ते में तो तुम खो दोगे। The other members accept the deal, बाकी सारे जो मेंबर्स थे पाँच छः लोग जो थे वो लोग डील को एक्सेप्ट किए। फिलियस फॉग कहता है I will take the train that leaves for Dover at quarter before nine. मैं, फिलियस फॉग बोलता है मैं अभी निकल जाऊंगा डोवर के लिए, एक जगह का नाम है डोवर के लिए, quarter before nine. Quarter before nine मतलब क्या होता है एट फोर्टी फाइव, ठीक है। एक घंटा में कितना मिनट होता है, एक घंटा में सिक्सटी मिनट होता है, और सिक्सटी मिनट में कितने क्वार्टर होते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट का क्वार्टर होता है, पंद्रह पंद्रह मिनट का चार क्वार्टर हुआ ना, चार क्वार्टर। तो एक क्वार्टर बिफोर नाइन मतलब नौ बजे में, नौ बजने में प-, एक क्वार्टर घटा दो, एक क्वार्टर कितना का होता है पंद्रह मिनट का, तो नौ बजे में पंद्रह मिनट घटा दोगे तो आठ पैंतालीस हो गया, तो आठ पैंतालीस तक उसको पहुंचना है, ठीक है, डोवर। स्टुअर्ट कहता है दिस वेरी इवनिंग, अभी आज शाम को। तो फिलिस क्या कहता है, फिलिस कहता है दिस वेरी इवनिंग, हाँ यही शाम को, आज ही। एज टुडे इज वेडनेसडे, आज बुधवार है, second October, I shall be due in London in this very room of the Reform Club. मैं, मैं इस रिफॉर्म क्लब में इसी दिन इसी रूम में ऑन सैटरडे ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को मैं पहुंचूंगा at a quarter before nine P M, और आठ पैंतालीस में मैं यहाँ पहुँचूंगा इक्कीस दिसंबर को। ऑन और एल्स, और नहीं पहुँचा तो the twenty thousand pounds will belong to you, जो मेरा ट्वेंटी थाउजेंड जो पाउंड है वो तुम लोगों का हो जाएगा, ठीक है। Here is a cheque for the moment, और वहाँ पे वो चेक काट के दे दिया। A memorandum of the wager was at once drawn and signed by six parties, during which Phileas Fogg preserved stoical composure. तो यहाँ पे मेमोरेंडम एक साइन हो जाता है, एक दस्तावेज पेपर वेपर बन जाता है, ठीक है, एग्रीमेंट बन जाता है, छः पार्टी मिल करके उस पर साइन करता है। और फिलिस फॉग जो है एकदम कंपोजर, मतलब काम रहता है, शांत रहता है, स्टोइकल मतलब वो जो भी दुख दर्द है वो सहता है, मतलब अंदर से जो भी उसको फील हो रहा है सब कुछ सह करके वो एकदम काम रहता है, चुपचाप रहता है। अब सीन टू स्टार्ट होता है। सीन टू में उसका जो जर्नी है वो स्टार्ट होता है। Phileas Fogg at twenty five minute past seven, twenty five minute पा, मिनट्स पास्ट सेवन मतलब सात बजे के बाद पच्चीस मिनट, माने सात पच्चीस में, twenty five minute past seven, सात पच्चीस में वो लेफ्ट करता है रिफॉर्म क्लब, ठीक है। पासपेटो, पासपेटो उसका चेला है, मतलब सेवक है, मतलब स्टाफ है उसका, उसका असिस्टेंट है फिलिप्स का, ये फिलिस फॉग का। पैस्पेटो फिलिस वैलेट, वैलेट का मतलब सेवक या फिर उसका assistant. Had conscious conscientiously studied the programme of his duties, वो बहुत ध्यान से उसका प्रोग्राम जो भी है उसको वो अपना ड्यूटी है उसको वो अध्ययन कर लिया है। He was more than surprise to see his master guilty of the inexactness of appearing at this unaccustomed hour, for according to rule he was not due in Savile Row until precisely midnight. तो वो बहुत ही आश्चर्यचकित था। कौन? पासपर्टो, ठीक है, अपने बॉस को लेकर के, अपना बॉस, उसका बॉस कौन था? फिलिस फॉग। तो उसको मास्टर को लेकर के, अपने बॉस को लेकर के काफ़ी वो मतलब कंफ्यूज था, वो सरप्राइज्ड भी था कि मतलब बॉस का जो ये गलती है, गलती माने समझ लो inexactness of appearing at this unaccustomed, मतलब इस तरह का उटपटा समय में वो उनका उस उपस्थित होना, वो उसको थोड़ा सा अचंभित अपचंभित किया, ठीक है। लेकिन अकॉर्डिंग टू द रूल उनको he was not due in Savile Row, उनको वहाँ पे सवाइल रो में नहीं होना चाहिए था अनटिल प्रिसाइजली मिडनाइट, मिडनाइट तक। तो फिलिस कहता है Passepartout we start for Dover and Calais in ten minutes, हम लोग डोवर और कैलिस के लिए निकलेंगे दस मिनट में। पैस्पर्टो बोलता है Monsieur is going to leave home. Monsieur का मतलब होता है महाशय, सर, मिस्टर, जो हम लोग सम्मान से बोलते हैं ना महाशय, सर, है ना, मान्यवर। तो वही बोल रहा महाशय आप अभी घर के लिए, घर से निकलेंगे क्या, going to leave home. Phileas बोलता है yes we are going around the world in eighty days, हम लोग पूरा दुनिया का सफ़र करने वाले हैं सिर्फ अस्सी दिन में। We do not have a moment to lose, हम लोगों के पास एक भी समय नहीं है, एक भी मोमेंट नहीं है, एक भी पल नहीं है खोने के लिए। पासपर्टू बोलता है बट द ट्रंक्स, लेकिन हम लोगों का जो वो बक्सा है, ट्रंक है, सामान है, वो सब। फिलिस बोलता है we will have no trunks, हमारा, हम कुछ सामान वामान लेके नहीं चलने वाले हैं, ओनली अ कारपेट बैग हमारे पास होगा, with two shirts and three pairs of stockings for me, दो शर्ट होगा और कुछ थ्री पेयर्स का मोजा होगा हम लोग के साथ में, और तुम्हारे लिए भी वही होगा, for same for you. We will buy clothes on the way, हम लोग रास्ते में कपड़े खरीद लेंगे। Bring down my Mackintosh and travelling cloak and some stout shoes. मेरे लिए मेरा मैकिनटोश बाहर निकाल रहा हूँ। मैकिनटोश मतलब वो शायद बरसाती जो होता है, मतलब रबर का जो कपड़ा होता है बरसात में यूज़ करते हैं, वाटर प्रूफ, वो मैकिनटोश है। और ट्रैवलिंग क्लॉक का मतलब स्लीवलेस जो जैकेट होता है, जो आरामदायक जैकेट होता है, स्लीवलेस जैकेट जो ट्रैवल में यूज़ करते हैं, उसको क्लॉक बोलते हैं। एंड सम स्टाउट शूज़, कुछ मोटे जूते। Though we shall do a little walking, कि हम लोगों को वॉकिंग भी करना है। मेक हास्ट, जल्दबाजी में वॉकिंग करना है। Passepartout mechanically set about making the preparations for departure. Passepartout पूरा रेडी हो गया मैकेनिकली एकदम पूरा डिपार्चर के लिए, वहाँ से निकलना है हम लोगों को, तैयारी करना है। Around the world in eighty days. After all Passepartout who had been away from France five year, Passepartout जो पाँच साल से फ्रांस से बाहर है, would not be sorry to get foot on his native soil, और उसको, उसको कोई दिक्कत नहीं होगा कि वो पाँच साल बाद अपने जो नेटिव सॉइल, मतलब उसका जो नेटिव सॉइल है उसमें वो फिर से पहुँचे, मतलब जो उसका जो खुद का जो नेटिव मतलब क्या होता है, जहाँ पे वो पैदा हुआ, जहाँ पे वो रहा है, वो अपने सॉइल में फिर से पहुँचेगा, तो उसको तो कोई दिक्कत नहीं होगा। बाई एट ओ क्लॉक, मतलब घूमते घूमते, वर्ल्ड घूमते घूमते वो अपने नेटिव प्लेस पे भी पहुँचेगा। By eighty, by eight o'clock Passepartout had packed the modest, eight o'clock तक वो कारपेट पैक वैक कर दिया, containing the wardrobes of his master and himself, अपना और अपने मास्टर, अपने गुरु का, अपने मास्टर का सारा सामान वामान पैक वैक करके रेडी कर दिया। स्टिल ट्रबल्ड इन माइंड, लेकिन फिर भी दिमाग में उसका कुछ ना कुछ चल रहा है, ठीक है, वो कंफ्यूज है, वो टेंशन में है पासपार्टू कि अस्सी दिन में कैसे घूम लेगा यार, क्या कर रहे हैं आप, बॉस है तो बॉस है भाई, बॉस का बात मानना पड़ेगा, जो बोल रहा है वो सुनना है। He carefully shut the door of his room, वो अपना रूम का दरवाज़ा केयरफुली बंद किया। And went to Mister Fogg, और मिस्टर फिलिस फॉग के पास गया। Mister Fogg was quite ready, Fogg भी वहाँ पे पूरा रेडी था। फिलिस फॉग जो बोलते हैं, फिलिस और फॉग दोनों एक ही आदमी है, उल्टा पुल्टा मत समझ लेना, फिलिस फॉग ठीक है, एक ही है। Passepartout, Passepartout have you forgotten anything, Passepartout को फिलिस फॉग बोलता है कुछ भूल गए हो क्या रे तुम? तो पासपार्टू बोलता है नथिंग मॉन्सियर, नहीं महाशय मैं क्या भूलूंगा। फिलिस फॉग बोलता है good, take this carpet bag, चलो ये कारपेट बैग पकड़ो, take good care of it, ध्यान से इसको रखना, for there are twenty thousand pounds in, क्योंकि इसमें बीस हज़ार पाउंड, बीस हज़ार पाउंड है इसमें, ठीक है, ध्यान से रखियो इसको। Passepartout nearly dropped the bag as if the twenty thousand pounds were in gold and weighed him out. Passepartout अब वो बैग को पकड़ते पकड़ते गिरा ही दिया था लगभग कि वो बच गया, ऐसा लगा जैसे कि उसमें सोना भरा हुआ और बहुत भारी है, इसीलिए वो एकदम गिरा ही दिया था, ऐसा मतलब कर दिया सिचुएशन, बट गिरा नहीं, गिरता तो उसको समझा देता उसका गुरु अच्छे से। <laughs> बीस हज़ार पाउंड था, मामूली बात है।
Mister Fogg and Passepartout then descended, वो लोग दोनों निकल गए, डिसेंडेड हो गए, निकल गए। And at the end of the Savile Row took a cab, और सवाइल रो के एंड वहाँ पे एंड पे पहुँच करके एक कैब लेता है वो लोग, कार लेता है। ड्रोव रैपिडली, बहुत तेज़ी से उसको ड्रोव करता है, चलाता है to the Charing Cross, Charing Cross तक। Two first class tickets, two first class ticket वो लोग लेता है फॉर पेरिस, वेर रैपिडली परचेज, तेज़ी से एकदम जल्दी जल्दी में वो लोग दो फर्स्ट क्लास टिकट लेता है पेरिस के लिए। Mister Fogg's five friends from the Reform Club met him on their way to the train, और मिस्टर फॉग का पांच दोस्त जो था वो रिफॉर्म क्लब, क्लब का, वो लोग रास्ते में मिल गए वहाँ ट्रेन में, ठीक है। फिर क्या होता है देखें जरा, फिलिस बोलता है well gentleman I am off and if you will examine my passport when I get back you will be able to जज whether I have accomplished the journey agreed upon. तो फिलिस बोलता है कि जेंटलमैन भाई लोग, मतलब महाशय लोग, आप लोग देखिएगा मेरा पासपोर्ट को जब मैं घूम करके आऊँगा, मैं तो अभी निकल चुका हूँ, आप लोग चेक कीजिएगा, आप लोगों को पता चलेगा कि मैं अब जर्नी पूरा कर लिया हूँ। तो राल्फ बोलता है ओह that would be quite unnecessary, अरे इसकी क्या ज़रूरत है mister Fogg, we trust your word as a gentleman of honour, हम तुम्हारे ऊपर विश्वास करते हैं, तुम भरोसेमंद इंसान हो, भरोसेमंद जेंटलमैन हो, है ना। स्टुअर्ट बोलता है I hope you have not forgotten when you are due in London again. Stuart बोलता है उसको ताना मारते हुए कि मुझे उम्मीद है कि तुम नहीं भूले होगे कि तुमको लंदन कब रिटर्न आना है। तो फिलिस तुरंत ततड़ा के बोलता है इन Eighty Days, अस्सी दिन में वापस आना है, on Saturday twenty first December eighteen seventy two at a quarter before nine P M, पौने नौ बजे मतलब आठ पैंतालीस में वापस हमको आना है। गुड बाय जेंटलमैन, मतलब मुझे याद है सब कुछ, ठीक है, गुड बाय जेंटलमैन, मिलते हैं। Mister Fogg and Passepartout seated themselves in a first class carriage at twenty minutes before nine. तो मिस्टर फॉग और पासपार्टू जो है वो फर्स्ट क्लास कैरेज में बैठ जाता है गाड़ी में, ठीक है, बीस मिनट पहले नौ बजने से। The night was dark and fine, रात जो है काला अंधेरा है और अच्छा है, ठीक है, लगातार बारिश हो रहा है, steady rain was falling. Passepartout not yet recovered from his stupefaction clung mechanically to the carpet bag. Passepartout का दिमाग वैसे ही चल रहा है, स्टूपिफैक्शन है, दिमाग वैसा चल ही रहा है, ज़रा सोच रहा है, कंफ्यूज है पूरा, फिर भी बॉस के साथ भाई जाना है तो जा रहा है, चल रहा है। और फिर मतलब अपना जो कारपेट बैग है उसके साथ चिपक के वहाँ पे पड़ा हुआ है। Then Passepartout suddenly uttered a cry of despair. Passepartout अचानक से चिल्लाता है वहाँ पे घबरा करके, डिस्पेयर मतलब हताश होकर के, उदास होकर के चिल्लाता है। तो फिलिस फॉग बोलता है व्हाट इज द मैटर, क्या हुआ रे? पासपार्टू बोलता है alas in my hurry I I forgot, alas हे भगवान मेरा छूट गया, भूल गया मैं। पा-, फिलिस बोलता है अरे क्या छोड़ दिया रे भाई?
तो पासपार्टू बोलता है to turn off the gas in my room. अपने रूम में जो गैस चला रहा था, चूल्हा जो जला रहा था गैस, वो गैस में चालू ही करके छोड़ दिया, बंद करना भूल गया। ले फिलिस बोलता है वेरी वेल यंग मैन, बहुत अच्छा young man, it will burn at your expense, ठीक है जलेगा तुम्हारे खर्चे से, ठीक है। Adapted into a play from around the world in eighty days by Jules Verne. देखो यहीं पे ये चैप्टर को ख़त्म कर दिया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये चैप्टर ख़त्म नहीं होना था। ये, ये जो स्टोरी है ये आगे भी चलता। ये फिलिस फॉग जो है ये जर्नी को पूरा करके ठीक समय से पहले पहुंचने ही वाला था कि उसको लगा था, उसको लगने लगा क्या, मैं स्टोरी बता देता हूँ आगे क्या होता है, आपके बुक में नहीं दिया हुआ है। तो वो मतलब वो पहुंचने ही वाला था कि उसको लगता है कि समय ख़त्म हो गया अब, लेकिन उसको बाद में पता चलता है कि वो पूरा दुनिया का सैर करके वापस आ गया है। और टाइम थोड़ा सा ये हो जाता है ना, अलग-अलग देश में अलग-अलग टाइमिंग रहता है, आगे पीछे का टाइमिंग रहता है, तो उसको समझ में नहीं आता है। तो उसको लगता है कि टाइम ख़त्म हो गया, हम पहुंच नहीं पाए, अब हम अपना बीस हज़ार पाउंड जो है लूज़ कर जाएंगे। लेकिन जब वो ध्यान देता है तो उसको पता चलता है कि हम लोग समय से कुछ पहले पहुंच चुके हैं लंदन, और फिर वो जाता है और शर्त जीत जाता है, ठीक है, फिलिस, फिलिस फॉग। तो वो चीज़ यहाँ पे इस बुक में दिया नहीं है, पता नहीं क्यों ऐसा किया गया, मुझे समझ में नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, आई होप सो। कमेंट कीजिएगा कैसा लगा ये स्टोरी, question answer भी मिल जाएगा आपको, मैं रेडी कर रहा हूँ, कोई टेंशन नहीं लेना है, डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा इसका। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, सारे क्लासमेट के साथ, मुझे सपोर्ट मिलेगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।